Hello दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त निशांत और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Defence Tutor में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको top 200 questions के लेक्चर सीरीज 10 को बताएंगे। इस वीडियो में आपको general science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करवाया जाएगा। इनमें से कुछ क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर में भी आए हुए हैं और आगे आने के भी पूरे चांसेस हैं। तो कंप्लीट वीडियो को वॉच कीजिएगा, एक एक क्वेश्चंस को ध्यानपूर्वक सुनिएगा ताकि आपके उसको रीजन भी याद रह सके उस क्वेश्चंस के, और उसके रीजन के याद रहने के साथ साथ आपके उसका आंसर भी याद रखे, याद रख सके उस क्वेश्चंस का। तो चलिए बच्चों, आपको बता दें कि इससे पहले हमने 9 लेक्चर इस वीडियो पे general science के क्वेश्चंस पे दे दिया है, जो कि आप प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। तो बच्चों, आपसे ये भी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें भी सपोर्ट कीजिए। आप अगर हमें सब्सक्राइब करते हैं, हमारे वीडियो को लाइक करते हैं, तो इससे हमारा भी मनोबल बढ़ता है और हम आपके लिए और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को निकाल पाते हैं और, और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को ढूंढ कर आपके लिए ला पाते हैं। तो चलिए बच्चों, आप अच्छा लगे वीडियो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए अपने क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं और ध्यानपूर्वक लेक्चर को सुनिएगा, एक एक रीजन को सुनिएगा, एक एक रीजन के सुनने के साथ साथ उसके आंसर को भी याद रखने की कोशिश कीजिएगा। रीजन देने का मतलब यही है कि आंसर आपको याद रह सके। देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपको कहा जा रहा है कि inert gases, the inert gases which substitute for nitrogen in air used by deep sea diver for breathing. यानी आपको बताना है कि जैसे जो भी जिसे डीप सी डाइवर होते हैं, जो गोताखोर होते हैं, जो नीचे समुद्र में या फिर बड़े-बड़े ऐसे ऐसे नदी में वहाँ पे जाके जो नीचे जाके कुछ ढूंढते हैं या फिर कुछ रिसर्च करते हैं इस टाइप के, तो वो लोग जो होते हैं वो नाइट्रोजन के जगह पे उनका जो सिलेंडर होता है उसमें ऑक्सीजन के साथ नाइट्रोजन होता है जनरली, लेकिन उस डीप सी ड्राइवर वाले के जो सिलेंडर लेके जाते हैं वो समुद्र के अंदर या फिर कह सकते हैं बड़े-बड़े नदी के अंदर, तो वहाँ पे उस नाइट्रोजन के जगह पे क्या ऐसा डाला जाता है, क्या ऐसा नाइट्रोजन के जगह पे डाला जाता है जिसके कारण उनको प्रॉब्लम नहीं होता है। तो चलिए आप इसका क्वेश्चन का आंसर बताइए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, इसका रीजन बहुत बढ़िया लगेगा आपको सुनने में, अच्छा रीजन है इसका। चलिए बच्चों, जिनका आंसर सी है उन सभी बच्चों का आंसर राइट है। चलिए हम आपको रीजन बताते हैं कि आखिर ऐसा क्या रीजन है कि वो नाइट्रोजन के जगह पे हीलियम को वहाँ पे यूज करते हैं। देखिए बच्चों, इसका रीजन है, यहाँ पे आपके लिए लिखा हुआ है कि पहले क्या होता था, आपको नाइट्रोजन का बेसिकली यूज होता था आपको ऑक्सीजन के साथ, और वो ऑक्सीजन नाइट्रोजन को लेके जाते थे डीप सी में अंदर, बहुत गहराई में, बहुत गहराई करने मतलब बहुत नीचा समुद्र की गहराई जानते हैं, उतना नीचे अंदर जाते हैं तब इसका यूज किया जाता है। तो देखिए, तो पहले नाइट्रोजन का यूज किया जाता था, लेकिन बाद में देखा गया कि नाइट्रोजन से क्या होता है कि जैसे ही सी ड्राइवर अंदर जाते हैं, समुद्र के भीतर जाते हैं, तो उनका जो क्या होता है, ब्लड का जो प्रेशर होता है वो क्या होता है, अनकंट्रोल हो जाता है। उनका ब्लड, ब्लड का प्रेशर और उनके जो वेन का प्रेशर होगा, ब्लड जो ब्लड उनके वेन में जब फ्लो कर रहे हैं उसका प्रेशर और आउटर प्रेशर का क्या होता है वो डिफरेंस हो जाता है। क्या होता है, वो डिफरेंस हो जाता है, और इसके कारण क्या होता है, उनका नस फटने का चांस होता है, उनका नस फटने का बहुत जल्दी चांस होता है, और अगर नस फटता है तो आदमी क्या हो जाता है, मर जाता है। नहीं तो जैसे ही वो क्या करते हैं, अगर नीचे जाते हैं, डीप सी में जाते हैं, तो उसका नाइट्रोजन जो होता है वहाँ पे वो ब्लड में डीप सी मतलब हाई लेवल में जाके उनका नाइट्रोजन जो होता है उनके गैस सिलेंडर में वो क्या करता है, उनके ब्लड के साथ मिलकर एक टॉक्सिक सब्सटेंस को बना देता है। टॉक्सिक सब्सटेंस कहने का मतलब एक पॉइजनस सब्सटेंस को बना देता है। इसके कारण क्या किया जाता है, आपको नाइट्रोजन का यूज नहीं किया जाता है। नाइट्रोजन के साथ क्या किया जाता है, हीलियम को मिलाया जाता है। हीलियम से क्या होता है, आपका प्रेशर डिफरेंस उसको ज़्यादा मेंटेन, वो हमेशा प्रेशर डिफरेंस को मेंटेन रखता है। और जो हीलियम होता है वो नॉन रिएक्टिव और नॉन टॉक्सिक गैस होता है, वो जल्दी रिएक्ट नहीं करता है। इसका रेट ऑफ डिफ्यूजन ज़्यादा होता है और इसके कारण क्या जाता है, आपको हीलियम का यूज किया जाता है क्योंकि वो डीप सी के अंदर जाने पे, बहुत अंदर जाने पे उसका प्रेशर लेवल को मेंटेन करके रखता है और वो नॉन टॉक्सिक होता है, पॉइजनस नहीं होता है, ठीक है। तो हीलियम इनर्ट गैसेस को यहाँ पे यूज किया जाता है, ठीक है बच्चों। चलिए देखिए और भी गैसेस जैसे आर्गन हुए, जेनन हुए, क्रिप्टन हुए, ये क्या है, आर्गन जेनन ये सभी क्या है, ये भी एक इनर्ट गैसेस है, लेकिन इनको यूज नहीं किया जाता है क्योंकि इनका रेट ऑफ डिफ्यूजन बहुत स्लो होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The gas used in different types of welding would include, आपको बताना है कि जो गैस यूज होते हैं वेल्डिंग के प्रोसेस में वो कौन से गैस बेसिकली होते हैं। तो चलिए बच्चों हम आपको बता दें कि आपका ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और acetylene gas, oxygen O two and acetylene gas कहने का मतलब होता है आपका C two H two, acetylene gas, इन दोनों को मिला के जो आपका मिक्सचर बनता है वो क्या होता है आपका वेल्डिंग में बहुत ही यूज होता है। जैसे बता दें आपको कि जो आपके ऑक्सीजन होते हैं और आपका जो एसिटिलीन गैस होता है वो क्या होता है, कंबाइन करके ऑक्सी एसिटिलीन गैस को फॉर्म करता है। क्या फॉर्म करता है, ऑक्सीजन और एसिटिलीन कंबाइन करके ऑक्सी एसिटिलीन गैस को कंबाइन करता है और सॉरी ऑक्सी एसिटिलीन गैस को फॉर्म करता है और एक हाई टेम्परेचर आपको वहाँ पे देता है, बहुत ही हॉट टेम्परेचर देता है और इसके कारण क्या करता है आपका वेल्डिंग प्रोसेस बहुत ही आसानी से हो पाता है, ठीक है। तो क्या आंसर हो गया इसका option, option D is the right answer, यानी ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस मिलके आपका वेल्डिंग प्रोसेस में यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है द प्रॉपर्टी ऑफ सब्सटेंस। देखिए बच्चों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, हम बार बार इसको नहीं बोलते हैं बच्चों, लेकिन यहाँ पे हम बहुत दिनों बाद आपको बता रहे हैं कि प्लीज़ बच्चों हमें भी सपोर्ट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, अभी कभी लाइक कीजिए, अभी कभी सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है बच्चों। तो चलिए क्वेश्चन थ्री में हमें कहा जा रहा है the property of substance to absorb moisture from the air on exposure. आपको बताना है कि किस प्रॉपर्टी के अनुसार कोई सब्सटेंस मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है, कहाँ से, एटमॉस्फेयर से, एयर से, ठीक है। चलिए बता दें आपको डेलिक्वेसेंस एक प्रोसेस होता है, इसमें क्या होता है आपका एक कोई भी सब्सटेंस क्या करता है मॉइस्चर अट्रैक्ट करने के टुवर्ड्स से क्या होता है बहुत ज़्यादा टेंडेंसी होता है, यानी वो उसका लार्ज अमाउंट ऑफ एफिनिटी होता है, कह सकते हैं चाहत होता है मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने का। डेलिक्वेसेंट प्रोसेस में एक्सेस सब्सटेंस क्या होता है कि वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है अपनी ओर, ठीक है। ऑस्मोसिस देखिए, ऑस्मोसिस बेसिकली क्या होता है, lower concentration to higher concentration, इस टाइप के प्रोसेस जो फ्लो होता है उस टाइप में ऑस्मोसिस का यूज किया जाता है। इफ्लोरेसेंस आपका क्या होता है, इफ्लोरेसेंस बताते हैं आपका ये एक टाइप का क्रिस्टलाइजेशन का loss of water of crystallization, crystallization का उसमें क्या किया जाता है कि वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन को लॉस किया जाता है। जैसे आपको बहुत सारे कंपाउंड में देखने के लिए मिलता होगा, जैसे मान लेते हैं जैसे सी टू एच टू कुछ भी जैसे कंपाउंड है, जैसे मान लेते हैं कुछ भी कंपाउंड दे दे आपको, N O two S four sodium sulphate dot five H two O या फिर टू एच टू ओ, तो ये, ये जितने होते हैं ये कंपाउंड एक्चुअल में सही नहीं हो सकते। हम आपको एग्जाम्पल के लिए समझा रहे हैं कि यहाँ जो आपका फाइव एच टू होता है इसी को हम कहते हैं water of, water of crystallization, crystallization, ठीक है, इसी को वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहते हैं। और आपका इफ्लोरेसेंस, इफ्लोरेसेंस प्रोसेस में आपको इसी को क्या किया जाता है, रिमूव किया जाता है और इसी प्रोसेस को वाटर इफ्लोरेसेंस प्रोसेस कहते हैं, ठीक है। तो आपका जो प्रोसेस इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि कौन से ऐसे प्रोसेस में मॉइस्चर को एब्जॉर्ब किया जाता है, तो वो आपका बी ऑप्शन है, यानी कौन सा ऑप्शन है, डेलिक्वेसेंस प्रोसेस होता है जिसमें मॉइस्चर को एब्जॉर्ब किया जाता है। देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि डेलिक्वेसेंस मटेरियल जो होते हैं वो क्या करते हैं, उनका बहुत स्ट्रॉन्ग एफिनिटी होता है। एफिनिटी कहने का मतलब बच्चों चाहत होता है किसको, मॉइस्चर की ओर, उनका बहुत चाहत होता है मॉइस्चर की ओर, और वो क्या करते हैं large amount of, large amount of moisture अपने ओर एटमॉस्फेयर से अट्रैक्ट कर लेते हैं, अपनी ओर एटमॉस्फेयर से एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और अगर आप उसे कुछ देर तक छोड़ दीजिएगा एटमॉस्फेयर में तो वो लिक्विड सॉल्यूशन को भी बना देंगे, यानी वो क्या हो जाएंगे, गीले हो जाएंगे, यानी लिक्विड पदार्थ समझते हैं, लिक्विड हो जाएंगे, गीला हो जाएंगे, वो क्या हो जाएंगे, गीला हो जाएंगे, क्योंकि वो एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ठीक है बच्चों, तो कौन सा ऑप्शन हो गया, B is the right answer. चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है in which of the following activity silicon carbide is used. आपको बताना है कि silicon carbide, S I C silicon carbide, और इसके क्या होता है, होल एन होता है, ऐसा क्या होता है, ये एक चेन में होता है, बहुत बड़ा रिंग में स्ट्रक्चर होता है, इस टाइप से, इस टाइप से, इस टाइप से क्या होता है, ये जुड़ा होता है। <clears throat> सॉरी बच्चों, ये बहुत सारे सिलिकॉन कार्बाइड इस टाइप से क्या होता है, जुड़े होते हैं, बहुत लंबा इसका स्ट्रक्चर होता है, तो इसके लिए एस आई सी का होल एन लिखा जाता है। तो सिलिकॉन कार्बाइड जो होता है आपका बच्चों, वो किसके रूप में यूज किया जाता है बताइए। सिलिकॉन कार्बाइड आपको कटिंग और very hard substance, very hard substance को, बहुत ही मजबूत सब्सटेंस को कट करने के लिए यूज किया जाता है। देखिए सिलिकॉन कार्बाइड जो होता है आपका, इसका रीजन यहाँ पे दिया गया है, silicon carbide is the hardest substance, ये सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है, ठीक है, जिसको यूज किया जाता है cutting purpose for very hard substance, very hard substance को, बहुत ही मजबूत सब्सटेंस को कट करने के लिए यूज किया जाता है। देखिए बच्चों आपको बता दें कि सिलिकॉन कार्बाइड जो होते हैं, देखिए डायमंड जो होता है, डायमंड, डायमंड, डायमंड जो होता है ये भी क्या होता है, हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है, लेकिन जो आपका डायमंड होता है वो क्या होता है, नेचुरल सब्सटेंस होता है और ये बहुत कॉस्टली होता है। डायमंड जो आपका होता है वो नेचुरल सब्सटेंस होता है, ये बहुत कॉस्टली होता है और इसके कारण इसका जल्दी यूज नहीं किया जाता है किसी भी सब्सटेंस को कटिंग के लिए। लेकिन सिलिकॉन, सिलिकॉन कार्बाइड ये क्या होता है बच्चों, ये आपका क्या होता है, मैनमेड सब्सटेंस होता है, मैनमेड होता है और ये क्या होता है, उतना भी ज़्यादा इसका कॉस्ट नहीं होता है, इसके कारण क्या होता है, इसको यूज किया जाता है कोई भी हार्ड सरफेस को कट करने के लिए। ठीक है बच्चों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the average salinity of sea water. आपके एवरेज सैलिनिटी बताना है, सी वाटर का सैलिनिटी क्या होता है। सबसे पहले बता दो उसको, आप बता दें आपको कि सैलिनिटी क्या होता है। देखिए हमने आपके लिए लिखा है कि सैलिनिटी जो होता है ये क्या होता है, जो आप टेस्ट एक्सपीरियंस करते हैं किसी भी कॉमन साल्ट को। कॉमन साल्ट समझते हैं बच्चों, N A C L, Sodium chloride is the common salt. किसी भी कॉमन साल्ट को आप जब अपने अपने माउथ में रखते हैं और उससे जो आप टेस्ट एक्सपीरियंस करते हैं, किसी भी कॉमन साल्ट को अपने माउथ पे रखते हैं, मुंह में रखते हैं और उससे जो आप टेस्ट का अनुभव करते हैं, उस टेस्ट को हम क्या कहते हैं? सेलिनिटी कहते हैं। सेलिनिटी समझ गए किसे कहते हैं? किसी भी कॉमन साल्ट को आप जब अपने माउथ में रखते हैं, मुंह में रखते हैं और उससे जो आपको टेस्ट मिलता है उसे हम सेलिनिटी कहते हैं। और आपको बता दें कि एवरेज सेलिनिटी जो सी वाटर होते हैं, समुद्र के पानी का जो एवरेज सेलिनिटी होता है वो होता है आपका थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। क्या होता है? थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। ये याद कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। ये आपका किसी भी एवरेज सेलिनिटी, सेलिनिटी, सेलिनिटी होता है, सॉरी बच्चों, एवरेज सेलिनिटी होता है सी वाटर का थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। और सेलिनिटी क्या होता है? टेस्ट एक्सपीरियंस होता है, taste experience by experience by mouth while eating, sorry बच्चों मार्कर नहीं चला है, while while eating common salt. ठीक है, देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है, कोई भी टेस्ट एक्सपीरियंस करते हैं हम किसी कॉमन सॉल्ट को खाते समय, वो ही हमें क्या देता है? सेलिनिटी बताता है। तो चलिए बच्चों, ये पांच क्वेश्चंस थे, बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, तो सभी क्वेश्चंस को ध्यानपूर्वक सुने होंगे आप। <clears throat> और आपको वीडियो अगर अच्छा लगा होगा, यहाँ तक जो भी बच्चे पहुँचे हैं उनको वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ बच्चों वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके ही जाइए। तो चलिए बच्चों, फिर मिलेंगे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।